Good morning students. I am Preeti Bansal from Adarsh Shiksha Niketan High School, fifth class. आज हम hindi व्याकरण करेंगे और हमारा टॉपिक है कारक। आज हम क्या करेंगे? कारक। तो जब भी हम कोई चीज़ स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं, उसकी डेफिनेशन। तो डेफिनेशन क्या है इस कारक की? संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया से संबंध जोड़ने वाले शब्द कारक कहलाते हैं। मीन्स संज्ञा आप जानते हो, संज्ञा क्या होता है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव को बताने वाले शब्द। सर्वनाम क्या होते हैं? जो कि संज्ञा के स्थान पर आते हैं। और अब हमारा है कारक। कारक क्या है? संज्ञा या सर्वनाम का क्रिया से संबंध जोड़ने वाला। क्रिया होता है जो कि काम हम कोई कर रहे होते हैं, तो संज्ञा या सर्वनाम का जब क्रिया से संबंध जोड़ने वाला शब्द है वो वो क्या कहलाएगा आपका? कारक। ठीक है, आपको ये डेफिनेशन नोटबुक में नोट डाउन करनी है। नेक्स्ट है कारक के भेद। कारक के कितने भेद होते हैं? आठ भेद। फर्स्ट कर्ता, कर्म, कर्ण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन। अब हम इन सभी की डेफिनेशंस को लर्न करेंगे। कर्ता कारक। कर्ता क्या है? कर्ता का अर्थ होता है काम करने वाला, इसलिए काम करने वाले से संबंधित संबंधित चिन्ह को कर्ता कारक कहते हैं, जिसका चिन्ह है ने। सुहेल ने चौका मारा, तो इसमें कारक चिन्ह क्या आया है? ने। सेकंड है आपका कर्म कारक। जिस पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। अर्थात जो चिन्ह वाक्य में कर्म कारक को दर्शाता है उसे हम कर्म कारक कहते हैं। कर्म कारक का चिन्ह है को। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, श्रेया को बुलाओ, गुड़िया को सजाओ, गुड़िया को सजाओ। तो इस तरह से आपने देखा कर्ता और कर्म। नेक्स्ट है आपका कर्ण कारक। कर्ता जिस साधन से कार्य करता है उसे कर्ण कारक कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, दर्जी ने कैंची से कपड़ा काटा। कैंची से, अब दर्जी किससे काट रहा है कपड़ा? कैंची से। तो साधन क्या हुआ? कैंची, और इसका कारक चिन्ह क्या हुआ? से। संप्रदान, जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है उसे संप्रदान कहते हैं। उसका चिन्ह क्या है? के लिए। मनन मैडम के लिए फूल लाया। अपादान, जहां अलग होने का भाव हो। अब देखिए कर्ण का भी क्या था? से, और अपादान का भी क्या है? से। लेकिन अपादान की क्या पहचान है? जहां अलग होने का भाव प्रकट हो। जैसे कि पत्ता पेड़ से गिर गया, पत्ता पेड़ से अलग हो गया। गौरी पनघट से आई, गौरी पनघट से आ गई। तो ये चीज हमेशा कंफ्यूजिंग होगी, तो इसलिए आप अभी से इसे याद कर लेना। अपादान कारक क्या होता है? जहां अलग होने का भाव प्रकट हो। नेक्स्ट है संबंध कारक। वाक्य में दो संज्ञा शब्दों में संबंध प्रकट करने वाले शब्द को संबंध कारक कहते हैं। जैसे ये क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, तो कारक चिन्ह क्या हुआ? के। नेक्स्ट है आपका अधिकरण कारक। क्रिया के होने का स्थान या आधार को अधिकरण कारक कहते हैं। इस कारक का चिन्ह है में पर।
भैंस तालाब में है, बंदर पेड़ पर बैठा है। तो कारक चिन्ह क्या था? में पर। संबोधन। ऐसे संज्ञा सर्वनाम शब्द जिनका प्रयोग पुकारने या बुलाने के लिए किया जाता है, संबोधन कारक कहलाते हैं। इसके चिन्ह है हे, अरे, अरी, अजी। जैसे कि अरे इधर मुड़, अरे भैरव तुम कब आए? तो समझ आया? सेकंड, देखिए ये आपको टेबल दी हुई है जो आपको अपनी नोटबुक में नोट डाउन करनी है। ये है आपके कर्ता के नाम, ये इनकी पहचान और ये इनके एग्जाम में जब भी आता है या तो इनके डेफिनेशन आती है या फिर इनके चिन्ह पूछे जाएंगे या फिर कोई एग्जाम्पल जैसे अभी हमने पढ़े, मैंने दे दिया और बोल दिया आपको कारक चिन्ह पहचानो और उसका नाम लिखो। ठीक है, तो आपको ये टेबल नोटबुक में नोट डाउन करनी है, पीछे भी है ये, ये ओके। देन एक्सरसाइज सॉल्व करके देखना और उसके बाद मैं आपको आंसर की भेजूंगी। ये देखिए, ओके, थैंक यू।